हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका मेरे Navratri 9 color series में। एंड आज का थीम है WHITE. एंड पता नहीं मैंने ये WHITE कलर को जस्टिफाई किया है कि नहीं, मतलब हर video में मेरा कुछ ना कुछ कांड हो ही जा रहा है। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं Makeup. एंड हमेशा की तरह करेंगे पहले मॉइस्चराइज। एंड ये टू इन वन है, मॉइस्चराइज भी करेगा एंड प्राइम भी करेगा। तो मैं अप्लाई कर रही हूँ रेने फेस ऑयल। एंड ये ऑयल के साथ साथ प्राइमर ऑयल भी है, तो आपको अच्छे से मसाज करके लगाना है एंड थोड़ा इसे एब्जॉर्ब होने का टाइम देना है, उसके बाद ही हम नेक्स्ट स्टेप करेंगे। और यस, ये ऑल स्किन टाइप्स के लिए सूटेबल है, लेकिन ऑयली स्किन वाले इसे अवॉइड ही करें। नेक्स्ट मैं यूज़ करूंगी मेबलिन का फाउंडेशन एंड Swiss Beauty का पेन कंसीलर। एंड मैं मतलब अगर आप जल्दबाजी में रेडी हो रहे हैं ना तो दोनों को आप एक साथ ही यूज़ करो, मतलब एक बार में आपको जहाँ जहाँ ज़रूरत है दोनों को ही अप्लाई करके एक बार एक साथ ही ब्लेंड कर दे, ठीक है। तो वैसे ही मैं भी करूँगी। पहले मैंने फाउंडेशन लगा लिया, नेक पे भी आप लगा लेना, और फिर Swiss Beauty का पेन कंसीलर से आपको जहाँ जहाँ कंसीलिंग करना है, जैसे आईज पे, आईज के कॉर्नर पे, नोज़ के कॉर्नर पे, लिप्स एरिया में, तो आपको जहाँ जहाँ कंसीलर करना है वहाँ भी आप इसे प्लेस कर लो। एंड उसके बाद एक साथ ही सबको हम ब्लेंड कर लेंगे। तो ये मैंने लिया है ब्यूटी ब्लेंडर और इसे आप पहले वेट कर लेना, ठीक है। इतना तो अब तक सबको पता चल ही गया होगा कि हमेशा ब्यूटी ब्लेंडर को वेट करके यूज़ करते हैं। एंड अच्छे से पूरे फेस को अब ब्लेंड कर रही हूँ मैं। और ऐसा नहीं है कि कंसीलर अलग ब्लेंड करेंगे, फाउंडेशन अलग ब्लेंड करेंगे, बहुत टाइम जाएगा फालतू का। एक साथ ही ब्लेंड करेंगे। नेक एरिया को भी अच्छे से आप एकदम ब्लेंड कर लेना। देखो कितना अच्छा फेस पे सब कुछ बैठ गया एकदम, कंसीलर भी फाउंडेशन भी। अब इस पूरे जो मैंने तामझाम किया अपने फेस पे उसे हम सेट कर देंगे पॉन्ड्स पाउडर से। ये लूज पाउडर है और, और क्या कुछ नहीं, बस आपको सेट करना है अच्छे से। आपको जहाँ जहाँ ज़रूरत है नेक पे भी आप अप्लाई कर लेना। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ Wet n Wild का ये आईब्रो किट, ठीक है। इसे मैं अपने आईब्रोज को फिल कर लूँगी बढ़िया से। अब मैं करूंगी आई Makeup, ठीक है। इसके लिए मैं यूज़ करी हूँ ये स्टेंसिल्स है, मतलब स्टिकर है आईलाइनर के लिए, आई शेडो के लिए। तो इसमें से मैं कैट आईलाइनर वाला स्टाइल निकाल के अपने आईज पे स्टिक करूंगी। और ये ना मतलब मैं ट्रायल कर रही हूँ, मुझे पता नहीं इसका क्या रिजल्ट होगा। मैं फर्स्ट टाइम इसे यूज़ कर रही हूँ, बहुत दिन से मैं लेके रखी थी अमेज़न से, बट मैंने कभी यूज़ नहीं किया। देखते हैं क्या इससे क्या कांड होता है, हम देखते हैं अभी, ठीक है। तो इसे आप अच्छे से स्टिक कर लेना, लेकिन आप अपने आईज को इतना मूवमेंट करेंगे ना कि ये धीरे धीरे निकलने लगता है साइड से। और आपने कंसीलर एंड पाउडर लगाया है तो ये स्टिकर आपके आईज पे ठीक से चिपकता नहीं है, वो धीरे धीरे हटने लगेगा जैसा आप देख रहे हैं। एंड मैं ड्रॉ कर रही हूँ NY Bae का WHITE Kajal से एक लाइनर जो कि इसमें ऑलरेडी डिज़ाइन किया हुआ है। एंड मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, सीधा बात मैं बोलूँ तो कुछ खास नहीं लग रहा है। फिर मैं इसे खुद से ही थोड़ा टचअप कर रही हूँ, खुद से थोड़ा विंग वाला स्टाइल लुक दे रही हूँ, लेकिन WHITE आईलाइनर मुझे थोड़ा सा अजीब लग रहा है।
मतलब मुझे ठीक ठाक नहीं लग रहा था, WHITE WHITE कुछ ज़्यादा ही लग रहा था। तो इसे मैंने थोड़ा सा WHITE को थोड़ा सा दबाने के लिए मैंने काजल लगाया है एंड उसे थोड़ा सा स्मच किया है। एंड सेम काजल को मैंने हाफ आईलाइनर के तरह यूज़ किया है। आप मेरे अपर आईलैश देख रहे हैं, हाफ आईलाइनर मैंने लगाया है ब्लैक का एंड हाफ है WHITE. एंड जो आई लीड्स है वो ऐसे बोरिंग लग रहे थे तो मैंने उस पर थोड़ा सा सिमरी आईलाइनर लगा दिया है जो कि है मार्स का। एंड इससे थोड़ा लुक मुझे अब अच्छा लग रहा है। कुछ भी अगर आप कांट कर दो ना, थोड़ा सा ग्लिटर लगा लो ना, तो बहुत ही अच्छा लुक आने लगता है। और साथ ही मैंने मस्कारा भी लगा लिया। मस्कारा सिर्फ आप अपर आईलैश में लगाना, लोअर पे नहीं। एंड फिर मैं कर रही हूँ कंटोरिंग अपने फेस को, क्योंकि मेरा फेस चबी है तो करना पड़ता ही है मुझे, लेकिन कभी कभी मैं नहीं करती। एंड इसे भी हम ब्लेंड कर लेंगे अच्छे से बिल्कुल। एंड uh, ये जो कंटोर है वो NY Bae का कंटोरिंग शेड है, स्टिक है। और फिर मैं चीक्स के लिए यूज़ कर रही हूँ रेने का, ये थ्री इन वन स्टिक है जिसमें आपको एक ब्लश मिलता है, हाइलाइटर मिलता है और एक लिपस्टिक मिलता है। ये जो चीक वाला ब्लश है ये बहुत अच्छा है। एंड ये मैं लिपस्टिक लगा रही थी रेड कलर का, बट ये बहुत ही बोल्ड लग रहा था मुझे, तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, तो मैंने इसे पोंछ दिया। तो जैसे ही पोंछा मैंने तो ये हल्का सा एक टिंट रह गया मेरे लिप्स पे, तो मुझे वैसा ही अच्छा लग रहा था। मतलब ओनली सिंपल एक टिंटेड लिप्स इस लुक के साथ मुझे ज़्यादा ही अच्छा लग रहा था। और यहाँ हो गया मेरा लुक ख़त्म। सिंपल था, मैंने बहुत स्ट्रगल किया इस लुक को पाने के लिए, कभी WHITE लाइनर की, कभी क्या की, पता नहीं। बट आपको कैसा लग रहा है ये लुक मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। और इयरिंग्स जो है ना वो मैंने अमेजोन से लिया है, तो लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। ये ड्रेस भी अमेजोन का है जिसका फुल लुक आपको साइड स्क्रीन में देखने को मिल जाएगा। कैसा लगा आपको आज का मेरा ये लुक, ये मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके। और bye, take care, see you in the next video. और इंजॉय करना नवरात्रि में। Happy Navratri to all of you in advance. Bye, take care.